गुड मॉर्निंग फ्रेंज मैं राज कुमार सिंग आप से लोग अपने चैनल में बहुत बहुत स्वाइब करता हूँ आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे क्लास 10 के सुप्लिमेंटी रिडिया का सेकेंड चेप्टर जिसका टाइटल है इसकी राइटर है सिस्टर निवरिता इस लेशन में हम लोग राजा विक्रमादिते के जीवन के बारे में पढ़ेंगे जो कभी उजयन में सासन किया करते थे और इन्ही के नाम पर विक्रम सनौत की सुरुवात भी हुई थी बहुत ही इंट्रेस्टिंग कहानी है इस लेशन के फर्स्ट पार्ट की वीडियो में बना चुका हूँ जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएगा तो वहां से जागर के आप उसको पढ़ सकते हैं अब हम पढ़ेंगे इसके सेकेंड पार्ट को तो आईए इसके सेकेंड पार्ट को यहां से देखते हैं फ्राम देन अन्वर्स इस घटना के पहस्चात तो फेमस डिड़ दिस काव हर्ड बिक्यम या काव हर्ड मतलब चरवाह इतना ज़्यादा परसीद हो गया that all the complicated disputes were put before him all the complicated मतलब हो जाएगा जटिल disputes मतलब बिबाद were put before him मतलब उसके समच रखे जाने लगे and always the same thing happened और सदव वही बात होने लगती थी the spirit of knowledge and justice would come to him the spirit of knowledge and justice ज्यान और न्याई की spirit मतलब आत्मा would come to him उसमें आ जाती थी and he would show them the truth और वह लोगों को सत्य का दर्शन कराता था but when he came down from his seat लेकिन जैसे ही वह अपने बैठने के अस्थान से नीचे आता था he would be no different from the other boys मतलब वह अन लड़कों के समान ही दिखाई देता था gradually gradually मतलब धीरे धीरे this news spread through the countryside या समाचार देहाती छेत्र में भी फैल गया grown up men and women from all the villages सभी गाओं से भड़ी आयू के पूरुस तथा महिला हैं would bring their disputes अपने जगड़ों या बिबादों को लाते थे in the court of the cowherd boy उस चरवाहे लड़के के दरबार बे and always they receive a judgment और हमेशा उन्हें एक न्याय मिलता था that both sides understood जिसे दोनों पच समढ लेता था and so went away satisfied और दोनों पच संतूश्ट हो कर के जाता था now the king अब राजा ने who lived far away from उजन जो उजन से काफी दूर रहता था here this story इस कहानी को सुना well he said उसने कहा निश्चा ही that boy must have definitely sat on the judgment seat of विक्रमादित्य निश्चा ही वह लड़का विक्रमादित्य के न्याय सिंगासर पर definitely मतलब निश्चित रूप से बैठा होगा the king's guess was correct राजा का अनमान ठीक था as the ruins about the meadows were once विक्रमादित्य सब पहले क्योंकि उन चारगाहों के आसपास के जो खंडर थे वे कभी विक्रमादित्य के महल हुआ करते थे if just sitting on the mound brings wisdom and justice to the safford boy he thought राजा ने सोचा यदी केवल उस mound मतलब टीले पर बैठने मात्र से safford boy मतलब चरवाहे लड़के को wisdom and justice मतलब बुधिमानी और नयाय आ जाता है let's dig deep and find the judgment seat तो हमें उसे गहराडिक मतलब खोदवाना चाहिए and find the judgment seat और उस नयाय सिंगासन को प्राप्त करना चाहिए I too shall sit on it and hear all the cases मैं भी उस सिंगासन पर बैठूँगा और सभी मामलों को सुनूँगा then the spirit of विक्रमादित्य will descend upon me as well and I shall always be a just king राजा ने सोचा कि उसके बाद में विक्रमादित्य की आत्मा भी मेरे उपर descend मतलब उतर आएगी and I shall always be a just king और मैं भी हमेशा एक नयाय पिरे राजा रहूंगा so with spats and shovels the grassy null were the boys played was overturned अता with spats मतलब फावडों से and shovels मतलब कुधालों से dead grassy null मतलब वह घास का null मतलब टीला where the boys played जहां पे बच्चे खेलते थे was overturned मतलब उसको पलट दिया गया the boy who had been the self-made judge was sorrowful वह लड़का जो अपने आप में ही नयायाधिस बन चुका था was sorrowful मतलब वह दुखी हुआ he felt that something very dear to him was being taken away उसने ऐसा felt मतलब अनभो किया कि कोई अत्यंत प्रिय वस्तु उससे छीनी जा रही हो at last the laborers came on something और अंत में मजदूरों को कोई वस्तु मिली they uncovered it वेलग उस पर से मिट्टी हटाए and found a slab of black marble और उन्होंने काले संग्मर्मर की एक slab मतलब पटिया पाई supported on the hands and wings of 25 stone angels जो पत्थर के 25 तेवदूतों के हाथों तथा पंखों के सहारे पड़ी हुई थी surely it was the judgment seat of विक्रमादिते निश्चित रूप से ही यही विक्रमादिते का नियाय सिंगासन था विथ ग्रेट रेजो सिंग रेजो सिंग मतलब हो जागा परसन्नता अत्यंत परसन्नता के साथ इट वाज ब्राट तो दे सीटी इसे नगर में लाया गया और प्लेश्ट इन दे हौल अब जस्टिस और इसे न्यायाले के विशाल भवन में रखा गया राजा ने अपनी प्रजा को आगया दिया तू आब्जर्व थ्री डेस प्रेयर फास्टिंग कि वे तीन दिन तक इस्वर की प्राथना करें और फास्टिंग मतलब उपवास रखें और घोषड़ा की दाइट आन दा फोर्थ डे की चौथे दीन ही विड एसेंड दा थ्रोन पब्लिकली वा थ्रोन मतलब सिंगासन पर पब्लिकली मतलब पूरी जनता के सामने एसेंड मतलब बैठेगा अन्त में वह सुब प्राता का लाया और राजा को सिंगासन पर बैठते हुए देखने के लिए जो भीड थी हुआ असेंबल मतलब वहां इकटी हो गई वाकिंग थ्रो दा लॉंग हाल लंबे हाल में चल करके उस राज के जज जो थे और जो पुजारी थे वे चल करके आए फालोड बाई दा किंग और उनके पीछे पीछे राजा था देन आयस दे रिच्ड दसीट अब जज्मेंट और जैसे ही वे नियाय सिंगासन के पास पहुँचे दे पाटेड इंटो टू रोज वे लोग दो पक्तियों में खड़े हो गए दा किंग वागड आफ इन दा मीडल और राजा उनके बीच से होकर के गुज्रा बोर्ड इस हेड इन रिवरेंस समान में अपने सीर को बोड मतलब जुकाया और जैसे ही राजा उस सिंगासन पर बैठने वाला था उसमें से एक देदूत ने बोलना प्रारंब किया रुख जाओ उसने कहा क्या तुम समझते हो कि तुम बिक्रमा दिते के निया सिंगासन पर बैठने के योग्य हो क्या तुमने कभी अपने डिजार मतलब इच्छा प्रकट नहीं की उन राज्यों पर सासन करने की जो तुम्हारे नहीं थे कुछ समय तक राजा को कोई उत्तर नहीं सुझा वह जानता था कि उसका जीवन नयाय पूर नहीं था अप्टर लांग साइलेंस कुछ देर चुपचा प्रहने के बाद ही स्पोक उसने कहा नो ही सेड नहीं उसने कहा आई एम नाट वर्दी मैं योग नहीं हूँ गो देन एंड फास्ट एंड प्रे फार थ्री डेज शेड दा एंजल देवदूत ने कहा कि तब जाओ और तीन दिन तक उपवास रखो और भगवान की प्रात्ना करो so that you may purify yourself ताकि तुम अपने आपको purify मतलब सुद्ध कर सको and be worthy और योग हो सको to sit on the throne सिंहासन पर बैठने के with these words इन सब्दों के साथ his spirit is wings उस देवदूत ने अपने पंखों को फैला लिया and flew away और उड गया the king prepared himself राजा ने अपने आपको तयार किया with prayer मतलब प्रात्ना के द्वारा and with fasting और fasting के द्वारा मतलब उपवास के द्वारा to come again दुबारा आने के लिए and sit on the judgment seat of बिक्रमा देते हैं और बिक्रमा देते के निया सिंहासन पर बैठने के लिए but this time again the same thing happened लेकिन इस पार भी पुना वही घटना घटी another stone angel asked him if he had never desire to possess the riches of others दूसरे देवदूत ने उससे कहा कि क्या उसने कभी भी इच्छा नहीं परकट की है to possess मतलब अपना बनाने के लिए the riches of other दूसरे के धन को मतलब क्या उसने दूसरे के धन को अपना बनाने की इच्छा नहीं परकट की है the king admitted राजा ने सभिकार किया that he had done so कि वह ऐसा किया है and therefore और इसलिए he was not worthy वह योग नहीं था to sit on the judgment seat उस न्याय सिंगासन पर बैठने के in this way इस प्रकार से whenever the king try to occupy the throne जब कभी भी राजा उस सिंगासन पर बैठने की कोशिस किया he was questioned उससे प्रस्ण पूछे गए by an angel एक देवदूत के द्वारा and he had to withdraw और उसे रुकना पड़ा this went on till only one angel was left supporting the marble slab यह तब तक चलता रहा जब तक कि किवल एक देवदूत बच गया was left supporting मतलब समर्थन करने के लिए या सहरा देने के लिए the marble slab मतलब उस संगमर्मर की पटिया को the king went near the throne with great confidence राजा उस सिंगासन के पास बहुत ही विश्वास के साथ गया for क्योंकि he felt उसने महसूस किया sure a being allowed कि उसे अनमती मिल जाएगी to take his place that day कि उसे इस दिन सिंगासन पर बैठने की अनमती मिल जाएगी but as he came near the seat लेकिन जैसे he was seat के पास आया the last angel spoke अन्तिम देवदूत ने कहा are you then perfectly pure in heart oh king हे राजा क्या तुम अपने हिर्दे से पूरी तरह से सुद्ध हो is your heart as pure as that of little child क्या तुम्हारा हिर्दे एक छोटे बच्चे के समान सुद्ध है if so यदि ऐसा है you are indeed worthy to sit on his seat तो तुम वास्तों में इस seat पर बैठने के योगे हो no said the king very slowly nahi राजा ने धीरे से कहा no I am not worthy nahi मैं योगे नहीं हूँ and add these words और इनी सब्दों के साथ the angel flew up into the sky वह देदूद भी आसमान में उड़ गया bearing the slab upon his head अपने सीर पर उन पटियों को ले करके this was how the judgment seat of विक्रमादि disappeared from the far river इस प्रकार से विक्रमादित्य का न्याय सिंगासन इस धर्ती से far river मतलब हमेशा हमेशा के लिए disappear मतलब अद्रिस से हो गया झाल